नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT subject combination Hindi के बारे में। बहुत सारे मित्र ऐसे हैं जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के कंफ्यूज हैं, उनको सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। तो TGT PGT हिंदी दोनों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी डिग्री आपको किस में हो तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। वैसे तो सारी चीज़ें नोटिफिकेशन में स्पष्ट रूप से लिखी हैं, लेकिन फिर भी कई लोग नहीं समझ पाते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए है। अगर आप जानते हैं तो आप वीडियो को स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने ओपन कर लिया हुआ है, ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन प्रशिक्षित स्नातक यानी टीजीटी 2020 का। यहाँ पर हिंदी के बारे में पहले नंबर पर ही बताया गया कि क्या अर्हता आपके पास होनी चाहिए, तब इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख लो सकते हैं आप, हिंदी के लिए बोला गया है बीए हिंदी एवं संस्कृत के साथ इंटरमीडिएट। बीए आपने हिंदी से किया हो, मतलब बीए में आपने हिंदी पढ़ा हो, ठीक है, और साथ में संस्कृत आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा हो तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। या इंटर में अगर आपने संस्कृत नहीं पढ़ा है, उसके समकक्ष कोई दूसरी डिग्री आपके पास है जिसमें संस्कृत आपने पढ़ा हो, तब भी आप आवेदन कर सकते हैं, बशर्ते बीएड यहाँ पर कंपलसरी है, ठीक है, बीएड होना चाहिए। लेकिन अगर आपने बीएड भी नहीं किया हुआ है और कोई दूसरी उसके समकक्ष डिग्री है तब भी आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान ये देना है आपको कि बीएड के समकक्ष डीएलएड को नहीं माना गया है, तो डीएलएड वाले अभ्यर्थी आवेदन नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एलटी है, पहले एलटी चलता था, एलटी की डिग्री आपके पास है तो आवेदन कर सकते हैं। एलटी बीएड के समकक्ष ही माना गया है। और जो वर्तमान में बीएलएड चलता है, ठीक है, तो बीएलएड भी बीएड के समकक्ष ही माना गया है, वो छात्र भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो पहली अनिवार्यता आपकी योग्यता ये हो गई, अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। एक यहाँ पर योग्यता और भी मांगी गई है, अगर आपके पास ये पहला पॉइंट वाला नहीं है तो दूसरा पॉइंट वाला अगर है तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। लिखा है बीए हिंदी एवं संस्कृत विषय के साथ, मतलब बीए जब आपने किया है उसमें आपने दो विषय पढ़े हैं, हिंदी और संस्कृत दोनों। इंटर में आपके पास संस्कृत नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये दूसरी कंडीशन अगर फॉलो होती है आपकी बीए में हिंदी और संस्कृत दोनों, भले ही आपने इसमें से कोई एक विषय को दो ही साल पढ़ा हो तब भी आवेदन आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से तीन साल की अनिवार्यता है, वो यूपी में नहीं है, बाकी जो केंद्र सरकार की वैकेंसियां आती हैं उसमें होता है। तो अगर आपने हिंदी ग्रेजुएशन में तीन साल पढ़ा है और संस्कृत दो साल पढ़ा है तब भी आवेदन कर सकते हैं, या फिर संस्कृत तीन साल पढ़ा है और हिंदी दो साल पढ़ा है तब भी आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ में बीएड की डिग्री या उसके समकक्ष कोई डिग्री है तो ये आपको उसमें भी तब भी आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गई अनिवार्य अर्हता। और यहाँ पर दिया गया अनिवार्य प्रशिक्षण अर्हता, तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये चीज़ यहाँ पर भी दी गई और यहाँ पर भी दी गई, तो उसका मतलब सेम है। ये इधर दिया है वरीमान अधिमानी अर्हता, तो इसको आपको नहीं देखना है, ये आपके पास है तो ठीक है, इसको आप लोग लगा दीजिएगा, नहीं है तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, ये यहाँ पर कंपलसरी नहीं है। इसमें आपको वरीयता मिलेगी, अधिमानी अर्हताएँ हैं, ठीक है, तो इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये चीज़ें इनमें से चाहे तो नंबर वन वाला आपके पास हो या नंबर टू वाला हो, कोई एक है तो आवेदन कर सकते हैं आप, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पीजीटी के बारे में। अब हम ओपन कर लेते हैं पीजीटी का नोटिफिकेशन। ये आप लोग देख पा रहे होंगे प्रवक्ता पद हेतु नोटिफिकेशन है कक्षा ग्यारह बारह के लिए। यहाँ पर हिंदी के लिए क्या बोला गया है वो आप समझ लीजिए। हिंदी नंबर एक पर ही है, तो हिंदी के लिए यहाँ पर तीन पॉइंट बताए गए हैं, तीन में से कोई एक है तो आप आवेदन कर सकते हैं। पहला पॉइंट में बोला गया कि हिंदी में एमए तथा संस्कृत के साथ बीए, ठीक है, हिंदी में एमए किया हो और संस्कृत के साथ बीए किया हो संस्कृत के साथ तो आवेदन कर सकते हैं। या फिर अगर आपने संस्कृत के साथ बीए नहीं किया हुआ है, आपके पास शास्त्रीय परीक्षा है, कहाँ से, राजकीय संस्कृत कॉलेज वाराणसी से, तो भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। या वर्तमान में इसको दूसरा भी कहते हैं संपूर्णानंद विश्वविद्यालय वाराणसी से अगर आपने शास्त्रीय परीक्षा उत्तीर्ण करी हुई है तो आवेदन आप लोग कर सकते हैं। पीजीटी के लिए यानी प्रवक्ता के लिए बीएड कंपलसरी नहीं है, सिर्फ ये आपका होना चाहिए, बीएड इसमें नहीं मांगा गया है, ठीक है। तो पहला पॉइंट ही हो गया। सेकंड पॉइंट ये देख लीजिए, ठीक है, प्रशिक्षण योग्यता वरीयमान राजाज्ञा संख्या इसके 16 मार्च उन्नीस सौ उन्यासी के अनुसार दिनांक 5 अप्रैल 1975 के पूर्व हाई स्कूल कक्षाओं के अध्यापन हेतु तत्समय प्रचलित विनियमों के अनुसार नियुक्त अध्यापकों के लिए यदि वे निर्धारित अन्य शैक्षिक योग्यता रखते हों तो इंटरमीडिएट के हिंदी प्रवक्ता पद पर प्रोन्नति हेतु संस्कृत विषय के से बीए उत्तीर्ण होना आवश्यक नहीं होगा। ये कुछ ही ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके ऊपर लागू होगा, वो भी 5 अप्रैल 1975 के पूर्व जो हाई स्कूल के लिए है उनके लिए है। मुझे लगता है फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये नहीं है, तो आप लोग देख लीजिएगा इसको। अगर आपके ऊपर अप्लाई होती है कंडीशंस तो आप आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते हैं, ठीक है।
थर्ड पॉइंट में आइए। थर्ड पॉइंट में लिखा गया है कि हिंदी में एमए के साथ संस्कृत विषयों से स्नातकोत्तर। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो डबल एमए कर लेते हैं, ट्रिपल एमए कर लेते हैं। तो अगर आपने भी डबल एमए किया हुआ है, हिंदी में एमए और संस्कृत के संस्कृत से भी साथ में आपने पीजी किया हुआ है, ठीक है, तो आप लोग भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। वही चीज़ यहाँ पर लिखी है कि उत्तीर्ण योग्यताधारी को इंटरमीडिएट कक्षाओं के प्रवक्ता पद पर सीधे नियुक्ति अथवा प्रवक्ता पद पर प्रोन्नति हेतु बीए में संस्कृत विषय की अनिवार्यता से मुक्ति रहेगी। ठीक है, तो अगर आपका बीए में संस्कृत नहीं है तो ये चीज़ें आपके ऊपर अगर लागू होती हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकती हैं। तो ये तीन कंडीशंस यहाँ पर तीन शैक्षिक योग्यताएं मांगी गई हैं, जो आपके ऊपर अप्लाई होती है उसके अनुसार आप लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि पीजीटी में बीएड, एमएड, पीएचडी इनकी कोई भी अनिवार्यता नहीं है। अगर आपके पास है वर्तमान समय में ये सारी योग्यताएं तो आप इसको आवेदन फॉर्म भरते समय ज़रूर मेंशन करिएगा, इनका आपको वेटेज मिलेगा। 25 नंबर का टोटल वेटेज आपको यहाँ से मिलता है इससे, तो ये 25 नंबर बहुत मायने रखते हैं। लेकिन आवेदन पत्र में जब आप मेंशन करिएगा और आवेदन करने के डेट से पहले इन सब परीक्षाओं को आपके अपने पास कर लिया हो, क्वालिफाई कर लिया हो, तभी इनका वेटेज आपको मिलेगा। ये जो 25 अंक यहाँ से मिलते हैं ये फाइनल मेरिट में जोड़ दिए जाते हैं। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, समझना चाहते हैं तो आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसको देख सकते हैं। ठीक है, अब आवेदन फॉर्म आपको कैसे भरना है तो ये वेबसाइट है government job centre dot com, इस वेबसाइट पर आ जाइएगा। यहाँ पर लेटेस्ट जॉब के सेक्शन में टीजीटी और पीजीटी दोनों के ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आपको लिंक दिए गए हैं, यहाँ से आप लोग आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। सिलेबस वगैरह डाउनलोड करना हो तो सिलेबस के सेक्शन में आना, यहाँ पर लिंक मिल जाएगा आपको सिलेबस और एग्जाम पैटर्न का, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से क्या क्या आपका परीक्षा में पूछा जाएगा, उस हिसाब से यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोग पढ़ सकते हैं। वीडियो वगैरह भी यहाँ पर अवेलेबल करा दी है हमने। पूरा रिटर्न एग्जाम और इंटरव्यू वेटेज का पूरा प्रोसेस यहाँ पर हमने बताया हुआ है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। कोई चीज़ ना समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, ये भूला जा रहा था, तो यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि बहुत से ऐसे मित्र होंगे जिन्होंने संस्कृत के से मतलब Single Subject से किया होगा, या किसी ने हिंदी से Single Subject से किया हुआ है ग्रेजुएशन, या किसी ने संस्कृत से किया हुआ है, तो ऐसे लोग भी आवेदन कर सकते हैं। बशर्ते क्या है करना है उनको कि जब फॉर्म भरिएगा, फॉर्म भरते समय आप लोग फॉर्म में अच्छे तरीके से भरिएगा और फॉर्म भरते समय आपको एकल विषय का जो डिग्री है उसको मेंशन नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल ग्रेजुएशन को ही मेंशन करना। जो वहाँ पर रोल नंबर वगैरह डालने हैं आप नॉर्मल ग्रेजुएशन के ही डालिएगा, ठीक है। और जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमारे पास अभी नहीं है, हम कर लेंगे अभी बाद में और बाद में फिर वहाँ पर इंटरव्यू के टाइम दिखा देंगे, तो ऐसा नहीं चलेगा। जो भी आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर मांगी गई है वो वर्तमान समय में मौजूद होनी चाहिए, ठीक है। एपियरिंग वाले कैंडिडेट आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो आशा करते हैं सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। कोई चीज़ ना समझ में आई हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पर भी आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।